नमस्कार साथियों, आज हम बात करेंगे गल्फ कंट्रीज से रिलेटेड या फिर किसी भी देश से रिलेटेड आप जाते हैं तो किन चीज़ों का आपको ध्यान रखना चाहिए। ये मामला मेरे राजस्थान सीकर का, मेरे शहर का है। आप देख सकते हैं इसमें लिखा है, विदेश में नौकरी के नाम पे 1,60,000 रुपए की ठगी, एक महीने में वापस दुबई से आया, रुपए लौटाने से किया इनकार। जी हाँ, ये मामला देख सकते हैं सीकर के कोतवाली थाने में विदेश के नाम पर ठगी का मामला सामने आया है। इसमें एक मोहम्मद इस्माइल हैं जो कोतवाली थाने में रिपोर्ट देकर बताते हैं कि उनके पास में रहने वाले फिरोज ने, सीकर शहर के निवासी मोहम्मद इस्माइल बताते हैं कि उसके पास में रहने वाले फिरोज ने फोरमैन की, दुबई में फोरमैन की जॉब के नाम से, जी हाँ, 5500 दराम तनख्वाह, आप यकीन करें 5500 दराम तनख्वाह में बंदे को बुला लिया गया दुबई में, 1,60,000 रुपये बंदे से ले लिए गए। बंदा लगभग एक महीने के तक दुबई में रहता है, वहाँ पे उसको कोई जॉब नहीं मिलती है तो बंदा थक हार के वापस आ जाता है। वापस आने के बाद बंदे से पैसे मांगे जाते हैं, बंदा पैसा देने से इनकार कर देता है। ये बातें जो पुलिस की एफआईआर हुई है उसमें ये बातें नोट की गई हैं। तो यहाँ पे देखिए गलती किसकी थी। अब आप सोचोगे यार ये तो नॉर्मल बात है, नॉर्मल बात नहीं है ये वैसे देखा जाए नॉर्मल बात है, लेकिन आप लोगों को गलती सबसे ज़्यादा मैं ये मानता हूँ कि यार देखिए जो गलत है वो जो गलत करता है ना वो तो गलत मानसिकता के साथ शुरुआत से गलत करता है, लेकिन आपको भी तो इनसे बचने की जिम्मेदारी होती है ना। आपको चीज़ों का क्या ध्यान रखें, आप पड़ोसी के ऊपर विश्वास कर लेते हैं, बात सही है, लेकिन कहीं ना कहीं गलती हो जाती है। आप सोचिए कि गल्फ कंट्रीज, राजस्थान में सबसे ज़्यादा गल्फ की जॉब आती है, सबसे ज़्यादा गल्फ में लोग रहते हैं, इंटरव्यू भी इसी के नाम से सबसे ज़्यादा होती है। लेकिन आप यकीन करें जो लोग गल्फ कंट्रीज रहते हैं, आप सबको पता होगा कि यहाँ पे राजस्थान सीकर कहीं पर भी मैन पावर ऑफिस में इंटरव्यू आती है तो सब कम से छोटी से छोटी जॉब होती है हेल्पर की, जो कट्टे बोरी उठाने का काम करते हैं, मजदूरी का काम, उससे भी फोरमैन इंटरव्यू लेता है जिसकी 800 900 हज़ार दराम पगार होती है। तो आप कैसे सोच सकते हैं कि एक फोरमैन एक अच्छी फर्स्ट ग्रेड की जॉब गल्फ में मानी जाती है, 5500 दराम तनख्वाह ऐसे मिल जाती है भाई। फर्स्ट ग्रेड अधिकारी की तनख्वाह लाख रुपए होती है, 1 लाख रुपए से ऊपर आपको तनख्वाह मिल रही है और आपको कोई विजिट वीज़ा में आपको वहाँ पे बुला के जॉब दे रहा है, ये कैसे संभव हो सकता है? आप भी खुद सोचिए ना थोड़ा, आपकी भी तो रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि आपको सोचना चाहिए इन चीज़ों पे। तो सबसे सबसे इंपॉर्टेंट बात यह कि भाई आपको सोचना पड़ेगा सबसे पहले, और आपको जब भी वीज़ा अप्लाई करना है या किसी भी देश में जाने की सोचते हैं तो मैन पावर ऑफिस से ही आप जाओगे तो ही आपको फ़ायदा होगा, नुकसान नहीं होगा। वरना तो जिनका काम है लूटना वो तो लूटेंगे। अब बचना आपको है, आप कैसे बचते हैं वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। ये बंदा अगर अच्छी ऑफिस से जाता, मैन पावर ऑफिस से जाता, ये जो बंदा है, तो आज इसके साथ ठगी नहीं होती। अब इसने एफआईआर दर्ज करवा दी, क्या हो जाता है भाई, बंदा विदेश में बैठा है और भी उसने बहुत सारी बातें बताई है, घर वाले बोलते हैं कि जी हमारा तो पैसा यही है, हम तो यही काम करते हैं, हम अच्छा पैसा कमाते हैं। चलो ये तो एफआईआर की बातें हैं, लेकिन रियलिटी की बातें हैं कि जब भी आपके पासपोर्ट में उठा के जेब में डालते हैं, विदेश जाने की सोचते हैं, तो आपको कम से कम इन चीज़ों से सबसे पहले मैन पावर ऑफिस, मैं हर वीडियो में बार बार बोलता हूँ, मैन पावर ऑफिस से जाओगे तो आपको कम से कम पहले इंटरव्यू होगा, इंटरव्यू होगा तो जो चीज़ें हैं वो आपके सामने होंगी, वहाँ पे जाके आपको स्ट्रगल करने की जरूरत नहीं पड़ती है। विजिट वीज़ा में आप किसी के थ्रू, किसी ने भेज दिया विजिट वीज़ा लेके 7-8 हज़ार का आपको बुला लिया, महीने डेढ़ महीने खराब होते हैं, बहुत सारे लोगों के वीज़ा एक्सपायर हो जाते हैं, फिर दिक्कत होती है, समझ रहे हैं। और उसके बाद में आप पैसा देने के बावजूद आप परेशान होते हैं, ये बंदा पैसा भी दिया है, वापस भी आया है, थाने के चक्कर, एफआईआर ऐसी हो जाती है क्या भाई? एफआईआर दर्ज करवाने में बहुत जोर आता है, पसीना आता है, आप यकीन करिएगा। कई बार तो कोर्ट से एफआईआर करवानी पड़ती है, एडवोकेट महीने 2 महीने कोर्ट में तारीख लेता है, वो अपनी फीस लेता है 10, 15, 20 हज़ार रुपये, फिर जाके एफआईआर होती है। तो इन चीज़ों से सेंस नहीं बनता।
आपको सबसे एक ही बात का ध्यान रखना है, जब भी जेब में पासपोर्ट डालें एक अच्छी सी मैन पावर ऑफिस देख लें, सर्च कर लें, बहुत सारी मैन पावर ऑफिस आपके नज़दीक में मिल जाती हैं, उसी से आप अप्लाई करें। चाहे तो आप अपनी ये बुक है, इसमें भी आप डिटेल पूरी दी गई है, पूरी डिटेल अगर आप इसको परचेज करके खरीदते पढ़ते हैं तो उसमें वो सब कुछ दिया गया है जो इन चीज़ों से आपको बचा जा सकता है। और आपको ये 1,60,000 देने की जरूरत नहीं पड़ती है भाई। दुबई में अगर आप अच्छी ऑफिस से जाओगे ना तो 40 से 50,000, 60,000 में, 70,000 में आपका काम बन सकता है। बाकी गवर्नमेंट ऑथराइज फीस 35,000 है। समझ गए होंगे। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसी जानकारी के साथ। जय हिंद, जय।